हलो फिरेंड्स मैं हूँ अताब आप हमारे साथ है योट्यूब जारकंटेलर में दोस्तो आज मैं बात करने वाला हूँ कूर्ता का ताबिज पट्टी जो की बनता है बिल्कुल फिनीसिंग और उसका सिलाए बाहर नजर नहीं आता है दोस्तो वो चीज मैं बताने वाला तो दोस्तो इस तरह का साथने का हम चैनल वीडियो डाल चुके हैं आप जाकर बिल्कुल देख सकते हैं तो आए हम इसका स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम बटन तरप का बनाएंगे दोस्तो इसको हटा लेते हैं इस तरह से इसको रखना है और इतना भाग छोड़के स लगाना है दोस्तों चुकि इधर हमारा पटी रहेगा तो यह बड़ा रहता है और यह रहता है छोटा तो इसको हमको थोड़ा सा ज्यादा लेना है मार्जिन में बिल्कुल यहां तक सिलाए हमको लगा लेना है आप देख सकते हैं यहां तक अर यह ज्यादा फ़र भाग हम इतना छोड़ के इसको कट कर लेंगे और इस तरह से यहाँ पर कट करना है आप देखिए यहाँ पर सिलाई से थोड़ा सा आगे तक करना है कट और यह भाग को निकाल लेंगे इस तरह से परके फिर हमको यहाँ से सिलाई लगाना है दोस्तों यहां से उपर समसिलाय लगाएंगे यहां से बिलकुल इस तरह से रखेंगे और सिलाय जहां यह उपर में हम नहीं लगाएंगे अंदर में लगाएंगे यहां देख सकते हैं यहां लगाना है सिलाय इसका कोर में ताकि फिनिसिंग हमारा सही लगे इस तरह का बट्टन पट्य हमारा बन जाएगा सिलाय हमें हा तक कर चुके हैं अंधोल किस्सारा का बनेगा बिल्कुल अब हम उसका जो ताविच पट्टी बनता है काजवला हो बना तो इसको शोड़ी के फिर प्लट एंगे हैं parte अन्दर कर लेना है इस तरह बिल्कुल सीथा में और ये जो लाइन देक्क रहा है उसका सानीस दे सके और मेरा उपर का छोटा बड़ा नए होगा दोस्तों इस तरह समराख लेंगे तो तेरे हम एक मार्क लगाएंगे इस तरह से कि अब देख सकते हैं हम मार्क लगा चुके हैं और यह साइड को हम इधर हटा लेंगा भी इसको यहाँ पर रखेंगे बिल्कुल और यहाँ से जितना चौड़ा यहाँ पर छूट रहा हमारा कपड़ा उतना उपर तक हमको उतना ही छोड़के सिलाएं लगाना है इस तरह फिर हम इसको कर लेंगे और इसे घुमायेंगे दोस्तों इस तरह से और उपर से फिर हमको सिलाएं लगाना है दोस्तों जेश्ट करेंगे इस तरह आप देख सकते हैं धर भी धर भी इस तरह अर्जेश्ट करेंगे पूरा और यहाँ भी हम यहाँ सिलाएं करेंगे दोस्तों उपर में नहीं करेंगे इसका सिलाएं इसका नीचे हम करेंगे जस्ट नीचे बिल्कुल इस तरह से हाथ को देख लिजे आप हमारा इस तरह से आगे पकड़ना है और इसको पूरा अर्जेश्ट करके इधा देख लिजे इस तरह सर्जेश्ट करके अराम से सिलाएं लगा देना दोस्तों बिल्कुल असानी के साथ यह बनता है यहां तक हम सिलाय लगाएंगे बिल्कुल आप देख सकते हैं इसका नीचे में सिलाय लगता है और इधर भाग का हमारे जेस्ट करेंगे आप देख सकते हैं यह लाइनिंग जो है यह लाइनिंग के सीध में हमारा यह बिलकुल नुकिला भाग रहेगा दूनों साइड से बराबर और हमको अब करना कुछ नहीं है ज्यादा इसको इस तरह से गुमाना है और नीचे हमको अरजेस्ट कर लेना है इस तरह से अरजेस्ट करेंगे और यहां से इस तरह बिलकुल सीधा यहां उपर में सिलाए लगाना है एक सिलाए दोस्तों ये लग्यर में हमार ये नो बाग रहेगा और इस तरह सम शीलाई लगाएंगा इसमें बिल्कुल इस तरह से और सीलाई के उपर में ही एक शीलाई और लगाएंगा हम बिल्कुल इस तरह से सिलाय कोपर में ही सिलाय लगा देना है दोस्तों इसको अरजेस्ट करेंगे बिल्कुल और नीचे हम इस तरह से इसको अब देख सकते हैं इस तरह सर्जेस्ट करेंगे बिल्कुल और यहां से हमको एक सिलाय लगा लेना है दोस्तों इस तरह से हम यहां तक सिलाय लगा लेंगे बिल्कुल देख सकते हैं हम बिल्कुल सीध में है लकीर का सीध में इस तरह से अब इसका हम तुर्पाय करेंगे दोस्तों क्योंकि यह दोपाय बन रहा है, बिल्कुल इस तरह से सुईए को हम डालेंगे, सीलाइ के सीध में एक्तम और ऐसे खिचेंगे बिल्कुल इस तरह से एए एकराउन हमको दोपाय करना है, दोस्तों, देख सकते हैं आप, बिल्कुल आराम से इधर हमारा फॉल्स सिलाए लगा हुआ है दोस्तो तो इधर उदर भागने का कोई इसमें दिक्कत नहीं है इस तरह से हम एक राउंड प्रुपाय कर लेंगे यहां तक हम इस तरह से तुर्पाय लगा लेंगे दोस्तों और फिर यहां सुई डालेंगे बिल्कुल यह सिलाए के सीध में और इधर हम पल्टेंगे इसको इस तरह से फिर यह अंदर वाला जो हमारा है इसका भी हम एक राउंड तुर्पाय कर लेंगे अंदर से बिल्कुल इस तरह से तुर्पाया हम लगा लेंगे और ये फॉल्स इलाए को हम खोल लेंगे दोस्तो बन चुका है दोस्तो अब देख सकते हैं कितना फिनिसिंग लग रहा है यहां तक आप देखिए पूरा और इसका अंदर में इस तरह से और ये इसका पल्टी साइड है दोस्तो इधार अब देख सकते हैं कितना खुबसूरत ताविच पटी हमारा बना हुआ है बिल्कुल फिनिसिंग के साथ